जय माता दी मित्रों, आपका बहुत बहुत स्वागत है मेरे चैनल meri pyari kalka maa में। मित्रों, आज का जो विषय है वो पूजा के दौरान यदि कोई गलती होती है तो हमें हमारी पूजा का फल प्राप्त नहीं हो पाता। तो उन गलतियों के बारे में आज हम बात करने वाले हैं और शायद उनके बारे में हमें पता भी नहीं चल पाता और हम कर देते हैं और हमें हमारी पूजा का फल प्राप्त ही नहीं हो पाता। बहुत ही कम प्रतिशत उसका फल हमें मिलता है और सालों साल हम अपनी मनोकामना अपने मन में ही रखते हैं और वो पूर्ण ही नहीं हो पाती। तो देखिए, सबसे पहले तो दीपक ही जलाया जाता है। दीपक का भी अपना ही एक विशाल महत्व है भक्ति के मार्ग में। धर्म ग्रंथ भी पूरा वर्णन करते हैं दीपक के बारे में, क्योंकि दीपक हमें जोड़ता है हमारे इष्ट से। देखिए, यदि दीपक में गलती होती है तो उसमें भी, उसके कारण भी हमें हमारी पूजा का फल प्राप्त नहीं हो पाता। दीपक जलाने का भी एक समय है और जो सबसे महत्वपूर्ण समय बताया गया है वो ब्रह्म मुहूर्त बताया गया है। उस समय शक्तियाँ इतनी प्रभावी होती हैं कि हम उस समय यदि दीपक जलाते हैं तो हमारे इष्ट उस समय वहाँ पर जागृत होते हैं और हमारी बात सुनते हैं। सुबह के चार बजे से आठ बजे के बीच काफ़ी महत्व बताया गया है कि यदि इस समय के दौरान दीपक जलाया जाता है, पूजा की जाती है, अपने इष्ट की याद उन्हें किया जाता है, तो वे आते हैं और हमारी बात, हमारी मनोकामना उन तक पहुंच पाती है। और जैसे कुछ व्यक्ति उठते ही दस बजे हैं, फिर वे दीपक लगाते हैं, तो उस समय उन्हें इतना फल नहीं मिल पाता, उस दीपक का इतना प्रभाव नहीं बन पाता कि उनकी मनोकामना पूर्ण हो सके या इतनी प्रभावी उनकी पूजा पाठ हो सके। तो बहुत ही कम आप कह सकते हैं प्रभावी उनकी पूजा होती है, जो ब्रह्म मुहूर्त या सुबह के समय जितना प्रभाव पूजा का होता है उसके मुकाबले बहुत ही कम आप कह सकते हैं कि दस बजे यदि या दस बजे के बाद जितना लेट दीपक जो है जलाया जाता है घर में, तो उतनी ही कम हमारी पूजा का प्रभाव माना जाता है। यदि ब्रह्म मुहूर्त में आप पूजा करते हैं तो उसका फल ये कह लीजिए कि इतना बहुमूल्य समय ये है कि हम अपने इष्ट से जुड़ सकते हैं, हम उनसे इतना कनेक्ट हो सकते हैं कि इतना कोई समय और नहीं मिल सकता दिन में या कभी भी, जितना समय ब्रह्म मुहूर्त में माना जाता है।
और अगली गलती है देखिए मित्रों, यदि खंडित दीपक का प्रयोग किया जाता है, आप इतना ध्यान नहीं दे पाते लेकिन हमारा दीपक जो है वो खंडित है, या एक ही दीपक जो मिट्टी का दिया होता है वो बार बार यूज करते हैं, वो गंदा होता है, उसको हम साफ़ भी नहीं कर पाते। यदि उसको बार बार यूज किया जाता है तब भी हमारी पूजा का फल हमें प्राप्त नहीं हो पाता। और यदि हमने अपने लिए पूजा के लिए दीपक पीतल का लिया हुआ है और यदि वो हमारे हाथ से गिर गया या किसी भी कारणवश वो भी खंडित हो गया है और उसको हम यूज़ करते हैं पूजा करने के लिए, तो उससे भी हमारी पूजा का फल जो है हमें प्राप्त नहीं हो पाता। और देखिए सबसे बड़ा जो कारण है खंडित दीपक जलाने का, या आप कह सकते हैं कि यदि खंडित दीपक घर में जलाया जाता है तो दरिद्रता घर में आती है। तो आपको बिल्कुल भी ऐसा नहीं करना है। खंडित दीपक जलाने से घर में दरिद्रता का वास होता है, माता लक्ष्मी घर में प्रवेश नहीं करती और घर में परेशानियां खड़ी होती हैं। और अगली जो गलती है उग्र देवताओं से संबंधित है। हम उग्र देवताओं की साधना करते हैं या पूजा पाठ हम उग्र देवताओं का अपने घर में करते हैं और यदि उनसे संबंधित हमें इतनी जानकारी नहीं होती, अधूरा ज्ञान हमें होता है, तब भी यदि हम गलती हो जाती है तो परेशानियां खड़ी होती हैं। जैसे कि ज़्यादातर जो उग्र देवता हम पूजते हैं तो उनके लिए सरसों के तेल का दीपक जलाया जाता है कलावे की बाती के साथ। तो सदा हमें उग्र देवताओं के लिए सरसों के तेल का ही दीपक जलाना चाहिए या तिल के तेल का। और जो शांत देवता हैं उनके लिए गाय का घी जो मिल जाए तो सर्वोत्तम है, वरना आप तिल के तेल से भी उनके लिए दीपक जला सकते हो। रुई रुई का प्रयोग उनके लिए किया जाता है। तो इन छोटी छोटी बातों का हमें ध्यान रखना होता है, लेकिन ये इतनी प्रभावी होती हैं कि जिनके बारे में हम स्वयं भी जान नहीं पाते। और देखिए कुछ व्यक्ति पूजा के बाद आरती नहीं करते, तो धर्म ग्रंथों में बहुत ही महत्व है आरती का, और आरती ही हमारी पूजा को पूर्ण बनाती है। और पूजा में आरती के माध्यम से ही हम अपनी क्षमा याचना भी करते हैं और अपने इष्ट का गुणगान करते हैं, जिससे हमारे इष्ट उस समय पर प्रबल हो जाते हैं, उनकी शक्तियाँ प्रबल हो जाती हैं और वे ही हमें हमारी पूजा को बल प्रदान करते हैं। तो आरती हमें करनी चाहिए। यदि कपूर से आरती की जाए तो बहुत ही उत्तम है। ये आपके घर को शुद्ध करती है और नकारात्मक ऊर्जाओं को दूर रखती है। तो मित्रों, इन छोटी छोटी बातों का हमें ध्यान रखना चाहिए, जिससे कि हमें हमारी पूजा का पूर्ण फल प्राप्त हो और हमारे इष्ट भी हमसे प्रसन्न रहें।
अब ये छोटी सी जानकारी आपको कैसी लगी? आशा करती हूँ आपको अच्छी ही लगी होगी। अब मैं अपनी बात को यहीं समाप्त करती हूँ और आपसे मिलती हूँ अपनी अगली वीडियो में एक नई जानकारी के साथ। आप अपनी पूजा पाठ में ऐसे ही लगे रहें और आपकी पूजा का पूर्ण फल आपको प्राप्त हो, आपकी मनोकामना पूरी हो, ऐसी मैं माँ भगवती से प्रार्थना करती हूँ। अब मैं अपनी बात को यहीं समाप्त करती हूँ। जय माता दी, हर हर महादेव।